नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहां पे जिस स्टॉक के बारे में मैं आप सभी के साथ बात करने जा रहा हूं, इस स्टॉक पर अराउंड एक हफ्ते पहले हमने बाय कॉल इनिशिएट करी थी और सबसे अच्छी बात यह है कि जिस लेवल पे हमने बाय कॉल इनिशिएट करी वहां से स्टॉक नीचे ही नहीं आया और एक हफ्ते में आपको जो रिटर्न्स दिए हैं वो हैं अनबिलीवेबल। स्टॉक की बात करें तो स्टॉक का नाम है IRFC Indian Railway Finance Corporation Limited. आज भी इस स्टॉक में 6-7% की रैली देखने को मिल रही है आप सभी को। जब से रिकमेंड कराए तब से एक तूफानी रैली में चल रहा है और रिकमेंड करने के पीछे का जो रीजन था ना वो बहुत ही ज्यादा कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत वजनदार रीजन था। मैं आपको बता दूं, इस स्टॉक में जो लेवल्स ब्रेक हुए थे वो लेवल्स इसके जब से ये मार्केट में आए तब से पहली बार लेवल्स आए थे। वो आईपीओ के प्राइस के ऊपर फर्स्ट टाइम निकला था ये स्टॉक, तभी आपको रिकमेंड करा आईपीओ के लेवल का स्टॉप लॉस रख के। स्टॉक में आज 3140 के लेवल्स आ गए हैं, बट आप प्राइस को छोड़िए, आप जरा वॉल्यूम्स पे नजर डालिए। स्टॉक में आज 13.6 करोड़ शेयर्स ट्रेड हुए हैं। एवरेज वॉल्यूम्स भी अब स्टॉक के बढ़कर 2 करोड़ शेयर्स हो गए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी स्टॉक में अराउंड 6 टाइम्स से ज्यादा वॉल्यूम्स ट्रेड हो गए। इनफैक्ट मैं कह दूं अगर ऑलमोस्ट 7 टाइम्स तो कोई गलत शब्द नहीं होगा, ऑलमोस्ट 7 टाइम्स वॉल्यूम्स ट्रेड हो गए। जरा इस स्टॉक के प्रीवियस वॉल्यूम्स बताना चाहूंगा मैं आपको। कल स्टॉक में लगभग 8.7 करोड़ शेयर्स ट्रेड हुए, उसके सामने भी आज मुझे लग रहा है डबल वॉल्यूम ट्रेड हो जाएंगे। और डिलीवरी आई 2 करोड़ शेयर्स की, जो कि इसके एवरेज वॉल्यूम है, यानी कि मतलब डिलीवरी परसेंटेज बहुत तंगड़ी हो रही है। परसेंटेज तो 23.9% है, लेकिन अगर आप इसका ये देखेंगे कि भाई जो डेली बेस पे एवरेज वॉल्यूम है उतने डिलीवर्ड हो रहे हैं, ज्यादा वॉल्यूम ट्रेड हो गए हैं इसलिए परसेंटेज कम हो गई है, लेकिन एवरेज वॉल्यूम 2 करोड़ है उतने आपको डिलीवर्ड होते हुए दिखे, वो भी 8 करोड़ शेयर्स में। आज 13.6 करोड़ शेयर्स ट्रेड हुए हैं। देखने वाली बात यह है कि कितने डिलीवरी होते हैं इनमें से। अच्छा, 5 दिन का एवरेज देखें तो 13 करोड़ शेयर्स हो चुके हैं, जिसमें से 3 करोड़ शेयर्स डिलीवर हो रहे हैं डेली बेसिस पे। कहीं ना कहीं ये बड़ा बड़ा नंबर आ रहा है सामने। और 30 डेज का एवरेज वॉल्यूम है 3.8 करोड़ शेयर्स का, जिसके सामने 1 करोड़ शेयर्स ऑलमोस्ट डिलीवर होते हैं। रिटर्न्स की बात करें तो एक महीने में शेयर ने आपको 45% के रिटर्न्स दे दिए हैं। ये वो स्टॉक है जो जब से आया है बाजार में तब से कहीं ना कहीं ट्रोल ही हुआ है कि भाई इनफैक्ट जो भी निवेशक हैं, बड़े निवेशक या फिर जो भी रिपोर्ट है, कभी इस स्टॉक को अंडरवेट, कभी इस स्टॉक को खराब नहीं बोला। इनफैक्ट मैंने भी आज तक जितनी वीडियो बनाई है आईआरएफसी पे कभी खराब नहीं बोला। ये स्टॉक 19 रुपए तक नीचे गया था, तब भी मैं आपसे एक ही चीज कहता था कि फाइनेंशियल्स बहुत स्ट्रांग है, प्रॉफिट बहुत अच्छा है। बहुत सारे लोग इसे पेनी स्टॉक समझते हैं, बट ये पेनी नहीं है। पेनी स्टॉक का जितना मार्केट कैप होता है उससे ज्यादा तो कंपनी प्रॉफिट करती है। 1500-1600 करोड़ का प्रॉफिट आता है कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बात करूं तो।
और इसका मार्केट कैप अब बढ़कर 41,000 करोड़ का हो गया है। हालांकि तब तो 23-24 करोड़ का था, लेकिन अब तो इकतालीस हजार करोड़ का हो गया है। तो एक लार्ज कैप कंपनी है ये स्टॉक। एक महीने में जैसा ही मैंने आपको बताया 21 से स्टॉक का भाव अभी 31 हो गया है, तो ऑलमोस्ट 40% प्लस रिटर्न्स हैं इस स्टॉक में। और अगर मैं बात करूं अक्टूबर सितंबर लास्ट से अभी तक लगभग 50% के रिटर्न्स हो गए हैं। लॉस से बात करें तो 50% ही ऑलमोस्ट। और इस स्टॉक का आईपीओ प्राइस एक बार दोबारा आपको याद दिलाना चाहूंगा 25 टू 26 का था। ये सारी बातें हो गई कंपनी के बारे में। अब आते हैं कि क्या हम यहां भी खरीद सकते हैं या फिर जिसने खरीदा है उसे क्या करना चाहिए। तो यहां पे सिंपल सा ऑप्शन है, देखिए जो फ्रेश एंट्री लेगा ना उसको प्रॉफिट तब होगा जब स्टॉक यहां से भी बढ़ेगा। और इसके लिए मैं ये नहीं कहूंगा ये नहीं बढ़ सकता, क्योंकि अगर आप रेलवे शेयर देखें तो आरवीएनएल देख लीजिए आप, आज भी तंगड़ी रैली है। तो रेलवे स्टॉक कहीं ना कहीं बजिंग कर, बज कर रहे हैं, चाहे वो आरवीएनएल हो, रेलटेल हो, इरकॉन हो, राइट्स हो या फिर आईआरएफसी क्यों ना हो। सिर्फ आईआरसीटीसी नहीं चल रहा है, वो भी चलेगा जल्दी। तो कहने वाली बात यह है कितनी तेजी बनेगी ये हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं, बट यहां रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में नहीं है। जो रिस्क ले सकता है वो खरीदे और ऐसे लेवल का स्टॉप लॉस रख ले जितनी वो रिस्क ले सकता है। फॉर एग्जाम्पल आप 3150 अभी ले रहे हो करंटली, तो आप देख लो कि भाई मैं एक रुपए का एसएल ले सकता हूं, डेढ़ रुपए का ले सकता हूं, जो भी आपको अपनी रिस्क के अकॉर्डिंग ठीक लगे उस स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करो। प्रॉपर एसएल जो बनेगा वो छोटा मोटा नहीं होगा, वो बनेगा भाई 28.8 रुपीस पे, तो वो तो हो जाएगा बहुत बड़ा। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं आप अपनी रिस्क के अकॉर्डिंग एसएल रख के खरीदें, क्योंकि रैली किसी को नहीं पता कितनी बनेगी। लेकिन अगर आप टेक्निकल टर्म्स पे बात करें तो डिप्स पे लेना चाहिए जब 30 रुपए के करीब आए, 30 या 29.50 पे, और 28.50 का स्टॉप लॉस रखना चाहिए, तब खरीदें और ऊपर के लेवल्स रखें। अदरवाइज अब इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि स्टॉक की बुक वैल्यू अराउंड 33 रुपीस पे और ऑलमोस्ट उन्हीं लेवल्स पे आ चुका है। तो अब ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के हिसाब से यहाँ से कितना बनाएगा कितना नहीं बनाएगा मुझे नहीं पता है। स्टॉक ड्रीम लेवल चल रहे हैं, ड्रीम रन चल रहा है स्टॉक का, बट सिंपल सी बात यह है कि अब रिस्क रिवॉर्ड फेवर में नहीं है, क्योंकि हमारे जितना एसएल होगा उतना ही हमारा टारगेट हो तो मजा नहीं आएगा। तब आपको मैंने 75 रुपए के एसएल के सामने 4 रुपए का टारगेट दिया था, जो कि 20% होता है। तो बहुत अच्छे लेवल्स आ गए हैं। अब यहाँ मैं और जिसके पास है, जिसने खरीदा हमारे कहने से, उसे क्या प्रॉफिट बुक करना चाहिए, इसका सही जवाब होगा कि आप अभी होल्ड करें और स्टॉक में हर 50 पैसे पे स्टॉप लॉस रखते चलें। अब जैसे कि आज आपके पास स्टॉप लॉस जो होना चाहिए वो अराउंड 29.85 का रख लीजिए, ठीक है, होल्ड करिए। कल और बढ़ता है थोड़ा स्टॉप लॉस और ट्रे, ट्रेल कर लीजिए, या फिर आपको सेटिस्फेक्शन मिल रही हो तो बुक करो प्रॉफिट, बस सिंपल। ये भी आपका एक ऑप्शन है आपके पास। तो ये मेरी राय होगी आईआरएफसी के स्टॉक को लेकर। होप आपको वीडियो समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.